Hey hello everyone, once again welcome back to your channel kreeda kshetre। कैसे हैं आप सभी लोग? होप आप लोग बहुत अच्छे हो गए, फिट हो गए, फाइन हो गए और जहाँ भी हो गए स्वस्थ हो गए। तो आज हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं यूपी Tgt का पुराना पेपर जो कि हमारे एग्ज़ाम में आए हुए क्वेश्चंस है और Tgt या फिर यू अभी जो आपका राजस्थान का एग्ज़ाम होने वाला थर्ड ग्रेड का, उसका भी लेवल यही है, सेम है। तो यहाँ पे 125 क्वेश्चन है, बट वहाँ पे हम लोग 60 क्वेश्चन 60 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, 60 क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो अपना स्कोर चेक करना कि कितने आपने स्कोर किए हैं, कितना आपने सही क्वेश्चन किया है, क्वेश्चन का लेवल अच्छा है। तो चलो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए हुए। जैसा कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में दिया हुआ है, कौन सी अध्यापन पद्धति शारीरिक शिक्षा में सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है? मीन्स जो हम लोग physicaleducation में सबसे बेस्ट मेथड कौन सा है एजुकेशन के लिए, डिमॉन्स्ट्रेशन है या डिस्कशन है या फिर हम लोग कमांड देते हैं या कि हमारी मौखिक पद्धति ओरल जो होती है, ओरल मेथड होता है, तो क्या बेस्ट होता है। तो जैसा कि आप सभी जानते होंगे दोस्तों कि हमारा जो अध्यापन पद्धति है शारीरिक शिक्षा की जो सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है वो होती है हमारी प्रदर्शन पद्धति, ठीक है। डिमॉन्स्ट्रेशन मेथड जो होता है सबसे बेस्ट होता है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, पूछा गया है बास्केटबॉल की गेंद का अधिकतम भार क्या होता है। जो बास्केटबॉल होती है उसका अधिकतम वजन कितना होता है, मैक्सिमम वेट कितना होता है। तो ऑप्शन है आपके सामने, ऑप्शन ए 450 ग्राम, ऑप्शन बी है 550 ग्राम, ऑप्शन सी है 650 ग्राम, ऑप्शन डी है 750 ग्राम। तो जो बास्केटबॉल का जो वेट होता है मैक्सिमम वो होता है 650 ग्राम। ओके, ऑप्शन यहाँ पे सी राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर हमारा नेक्स्ट है थर्ड। थर्ड में पूछा गया खो खो मैच की व्यवस्था के लिए अंपायर होने चाहिए। तो खो खो मैच की व्यवस्था के लिए कितने अंपायर होने चाहिए दोस्तों? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है हमारा दो अंपायर होने चाहिए व्यवस्था के लिए खो खो मैच की। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर है अनीमिया का मुख्य घटक निम्नलिखित में से कौन सा है। तो जो एनीमिया होता है, एनीमिया रोग जैसे कि आप जानते हैं एनीमिया खून की कमी से हमें एनीमिया हो जाता है, तो उसका घटक बताना है कि यहाँ पे घटक क्या है। तो ऑप्शन ए है रक्त कोशिकाओं की कमी, ऑप्शन बी है हीमोग्लोबिन की कमी, ऑप्शन सी है प्राणवायु की कमी, ऑप्शन डी है खनिजों की कमी। तो यहाँ पे राइट आंसर जैसा कि आपको पता है हीमोग्लोबिन की कमी, ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारा फिफ्थ में पूछा गया उबेर कप किस खेल से संबंधित है। This is the most important question. Uber cup, Thomas cup, ये सारे कप जो है कप से रिलेटेड जो है ये सारे एग्जाम में आते हैं। डीसीएम कप है, ठीक है, इन सारे कपों के बारे में कौन सा किस गेम से रिलेटेड है इनको अच्छे तरीके से तैयार कर लेना। कोई भी लेवल का एग्जाम हो वहाँ पे कॉमन से क्वेश्चन है जो कि आने निश्चित ही होते हैं। तो उबेर कप का जो संबंध है बताना है किससे, बैडमिंटन, वॉलीबॉल, हॉकी या टेबल टेनिस से। तो उबेर कप का संबंध जैसे कि आप जानते हैं हमारे बैडमिंटन से, ठीक है, किससे है, बैडमिंटन से। क्वेश्चन नंबर सिक्स में पूछा गया बल का प्रयोग किए बिना किसी समूह से वांछित कार्य करवाने की योग्यता को कहते हैं। तो बिना ताकत का, बिना बल का यूज किए हुए हमारे अंदर की जो जो क्या बोलते हैं, जो टैलेंट होता है, जो क्वालिटी होती है काम करवाने की, उसको हम लोग क्या कहते हैं आपको बताना है। जैसे इच्छा, निर्णय, नेतृत्व, प्रशिक्षण। जैसे कि अगर आपने लीडरशिप के बारे में, नेतृत्व के बारे में पढ़ा होगा तो आपने फटाक से इसका आंसर राइट दे दिया होगा, नेतृत्व। यहाँ पे ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट हो जाता है, ऑप्शन बी नेतृत्व यहाँ पे राइट हो जाता है।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, वाटर पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो वाटर पोलो में जो प्लेयर्स होते हैं दोस्तों वो हमारे सेवन प्लेयर्स होते हैं। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। ऐसे भी और सारे गेमों के प्लेयर के बारे में देख लेना किसमें कितने प्लेयर्स होते हैं, जो भी आपको नहीं पता होगा जिस गेम के बारे में कंफर्म कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर एट है, ओलंपिक झंडे का रंग क्या होता है? तो ओलंपिक फ्लैग का जो कलर होता है दोस्तों आपको पता होगा कि ओलंपिक फ्लैग का जो कलर होता है वो बैकग्राउंड जो होता है वाइट कलर का होता है। बाकी यहाँ पे हमारे पांच रिंग्स बने होते हैं जो कि हमारे पांच कॉन्टिनेंट महाद्वीपों को दर्शाते हैं। फ्लैग की size three is to two होती है, ठीक है। तो ये, ये याद कर लेना। अब इसमें कलर भी पूछ लेते हैं कि जो ये हमारे सर्कल बने हुए हैं, जो पांच महाद्वीप हैं, कहाँ किस कौन सा रंग किसको प्रदर्शित करता है। तो जैसे यू, यूनान का पीला हो गया है, ठीक है, सॉरी यूनान का नीला, एशिया का पीला, ऐसे करके इसको भी कंफर्म करके याद कर लेना क्योंकि सीक्वेंस वाइज लगाने के लिए ये एग्जाम में पूछ लेते हैं क्वेश्चन को। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन में पूछा गया ओलंपिक का उद्देश्य जो तीन लैटिन शब्दों में निहित है उसमें अल्टियस का अर्थ क्या है? तो पहले तो तीन थे सिटियस, अल्टियस, फोर्टियस, पर अभी आपको पता होगा कि हमारा इसमें एक वर्ड और जुड़ गया है, कम्युनिस मीन्स कम्युनिटर जुड़ गया है, जिसका अर्थ होता है टुगेदरनेस या साथ साथ होता है, ठीक है। तो अब हो गया सिटियस, अल्टियस, फोर्टियस और कम्युनिटर हो गया है। तो यहाँ पे पूछा क्या गया है, एलटीएस का अर्थ पूछा गया है। और ये क्वेश्चन अभी एमपी में पीएचडी का एग्जाम हुआ है, वहाँ पे भी ये क्वेश्चन पूछा गया था एलटीएस का अर्थ क्या हुआ होता है। और इसी तरीके से एलटीएस का है, सीटीएस का है, इससे ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं कि सीटीएस का अर्थ क्या होता है, एलटीएस का क्या अर्थ होता है, तो याद कर लेना। एलटीएस मीन्स होता है हाई एल्टीट्यूड, एलटीएस, एलटीएस मीन्स ऊंचा होता है, ठीक है। तो एलटीएस मीन्स ऊंचा लगाना, ऊंचा मीन्स अधिक ऊंचा, ऑप्शन यहाँ पे सी राइट हो जाता है, अधिक ऊंचा, ठीक है। जैसे हाई एल्टीट्यूड पे ट्रेनिंग करते हैं ना तो ऊंचाई वाले एरिया में, तो वैसे ही हमारा अधिक ऊंचा यहाँ पे ऑप्शन सी राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारा पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर नाइन टेन में पूछा गया है दोस्तों कि एक धावन पथ में एक लाइन की चौड़ाई कितनी होती है। धावन पथ में जो ट्रैक होता है वहाँ पे जो लाइन होती है उन लाइन की विड्थ कितनी होती है। तो जैसा कि आप सभी जानते हो कि लाइन की विड्थ जो होती है one point two two metre होती है, एक दशमलव बाईस मीटर होती है। क्वेश्चन नंबर इलेवन में पूछा गया जर्मनी के महान शारीरिक शिक्षाविद जॉन बर्नार्ड बेस्टो ने जिस स्कूल की स्थापना की थी उसका नाम क्या था। तो पहले तो इसमें कई सारे क्वेश्चन बनते हैं। जॉन बर्नार्ड बेस्टो कहाँ से बिलोंग करते हैं, तो देखो जर्मनी से बिलोंग करते हैं। दूसरा बनता है कि इन्होंने फिलैंथ्रोपियन स्कूल कहाँ पे खोला था, तो जर्मनी में खोला था, ठीक है। और यहाँ पे जो राइट आंसर होता है जर्मनी में महान शारीरिक शिक्षाविद जॉन बर्नार्ड बेस्डो ने जिस स्कूल की स्थापना की थी उसका नाम फिलेंथ्रोपियन था, ठीक है, याद रखना फिलेंथ्रोपियन था। किसने खोला था, जॉन बर्नार्ड बेस्डो ने खोला था। कहाँ पे खोला था, जर्मनी में, जर्मनी में खोला था, ठीक है। कई सारे क्वेश्चन एक क्वेश्चन से बना के याद करोगे तो बहुत सारे क्वेश्चन आपके कवर हो जाएंगे। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हमारा पूछा गया डायनामोमीटर यंत्र किसी व्यक्ति के शक्ति मापन का कार्य करता है। इस यंत्र का यूज सर्वप्रथम किस देश में हुआ था? तो जो डायनामोमीटर है इसका यूज हम लोग किसके लिए करते हैं? शक्ति मापन के लिए करते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन आ जाएगा डायनामोमीटर क्या मेजर करता है, ऑप्शन दिए रहेंगे फ्लेक्सिबिलिटी, स्ट्रेंथ या एंडोरेंस। तो आपको पता होना चाहिए डायनामोमीटर हमारा किसको, शक्ति स्ट्रेंथ को मेजर करता है। और सबसे पहले इसका यूज हमारा अमेरिका में किया गया था। ऑप्शन यहाँ पे सी राइट हो जाता है। कहाँ पे किया गया था? अमेरिका में यूज किया गया था। और ऐसे ही सारे जो हमारे इक्विपमेंट्स हैं, जो यंत्र हैं, उनके बारे में पढ़ लेना। जैसे स्टेडियोमीटर हाइट का मेज़र करता है, मोनोमीटर क्या करता है, गोनियोमीटर क्या करता है, ये सारे जो है ना सबके बारे में अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि ये कॉमन से क्वेश्चन एग्जाम में आने निश्चित ही होते हैं। कुछ क्वेश्चन तो आना ही होता है, तो उनके बारे में बिल्कुल अच्छे से तैयार कर लेना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में पूछा गया है मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि शर्करा को नियंत्रित करती है? तो कौन सी करती है आपको बताना है, pituitary gland, thyroid gland, parathyroid gland या पेनक्रियास। तो जैसे मानव शरीर में जो ग्रंथि शर्करा को नियंत्रित करती है वो हमारी कौन सी होती है? पेनक्रियास होती है, ठीक है, पेनक्रियास ग्रंथि होती है। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, देखो कप से रिलेटेड एक और क्वेश्चन आ गया, महाराजा पित्तपुरम कप किससे संबंधित है? तो महाराजा पित्तपुरम जो कप है वो हमारे टेबल टेनिस से संबंधित है। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में पूछा गया बास्केटबॉल सॉरी ओलंपिक ध्वज में पांच छल्लों का संबंध है। देखो अभी मैंने बताया था कि जो पांच छल्ले होते हैं उनका संबंध किससे है? ओलंपिक चिन्ह से है, पांच सितारों से है, पांच महासागरों से है, पांच महाद्वीपों से है। तो राइट आंसर जैसा कि आपको पता है फाइव कॉन्टिनेंट से है, मैं इस पांच महाद्वीपों से है। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में पूछा गया Lakshmibai college of physical education कहाँ स्थित है? तो लक्ष्मीबाई जो शारीरिक शिक्षा हमारा कॉलेज है एल एन आई पी जो है वो हमारा ग्वालियर में है। नाइनटीन फिफ्टी सेवन में इसका गठन किया गया था। ऐसे ही हमारा और क्वेश्चन आता है कि वाई एम सी गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ बीस में हुआ था। क्रिश्चियन कॉलेज की गठन कब हुआ था? कांदीवली का गठन कब हुआ था? इसके जो जन्मदाता है वो कौन है? इन सब के बारे में कुछ अच्छे तरीके से तैयार कर लेना, ठीक है। एक क्वेश्चन से बहुत सारे क्वेश्चन बनाएंगे तभी आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो जाएगी। जैसे यहाँ लक्ष्मीबाई पूछा गया है तो यहाँ पे हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल का गठन कब हुआ है, और हमारा वाई एम सी ए है, कांदीवली है, राम जो हमारा दोमल गुदा में कॉलेज खुला हुआ है, ये सारे जितने भी कॉलेज से रिलेटेड हमारे जो इम्पोर्टेंट है कुछ कॉलेज के बारे में जनरली पूछते हैं, जैसे कांदीवली हो गया है या फिर हमारा वाई एम सी ए हो गया, तो इन सब के बारे में बहुत अच्छे से तैयार कर लेना, पढ़ लेना। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय है कि बच्चे और बड़ों के शरीर, मन और आत्मा में सर्वोन्मुखी विकास से शिक्षा की यह परिभाषा किसने दी है? तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइप में मिस्टेक हो गया, बट डेफिनेशन देख के समझ में आ गया होगा। अगर आप रेगुलर तैयारी कर रहे हैं तो आप देख के ही तुरंत इसका आंसर गेस कर लिया होगा कि ये जो डेफिनेशन है वो महात्मा गांधी के द्वारा दी गई डेफिनेशन है। महात्मा गांधी ने कहा है शिक्षा से मेरा अभिप्राय बच्चे और बड़ों के शरीर, मन और आत्मा में सर्वोन्मुखी विकास से है। जैसा कि मैंने बताया है कि आपको पूरी डेफिनेशन नहीं याद करना, कुछ एक कीवर्ड ले लेना है और याद कर लेना है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर 18 में पूछा गया है, निम्न में से कौन सी मांसपेशी कमर की सबसे चौड़ी मांसपेशी है? तो यहाँ पे जैसे कि बताया, प्रिंट मिस्टेक हो गया टाइप करने में, यहाँ पे है कमर की सबसे चौड़ी मांसपेशी कौन सी है, तो आपको पता होगा लेटिमस डॉर्सी, यहाँ पे ऑप्शन हमारा लेटिमस डॉर्सी है, तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन बी हो जाता है, लेटिमस डॉर्सी जो होती है कमर की सबसे चौड़ी मांसपेशी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 हमारा पूछा गया, भारतीय खेल प्राधिकरण की स्थापना कब हुई है? तो ऐसे याद करना, भारतीय खेल प्राधिकरण की स्थापना कब हुई है, एन एस एन I S की स्थापना कब हुई है, एस जी एफ आई की कब हुई है, ठीक है। इन जो जो मैं कुछ कॉमन चीज़ें हैं जितनी भी हैं याद कर लेना, ठीक है। एन आई एन की स्थापना कब हुई है, नेहरू युवा केंद्र की स्थापना कब हुई है, तो सारे जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इनके बारे में पढ़ लेना, याद कर लेना। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है भारतीय खेल प्राधिकरण के जो गठन है, जो स्थापना है 1984 में हुई है, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला है ट्वेंटी में पूछा गया है, शारीरिक शिक्षा का ध्येय क्या होता है? तो ध्येय मतलब क्या होता है शारीरिक शिक्षा का बताना है आपको क्या होता है। तो ऑप्शन अकॉर्डिंग यहाँ आप देख सकते हो, राइट आंसर यहाँ जो होता है ऑप्शन सी होता है, मनुष्य के व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास करना। जैसा कि आपको पता है physicaleducation होल डेवलपमेंट करता है, एक व्यक्ति का सर्वांगीण विकास करता है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में पूछा गया ऑपरेशन ओलंपिक का संबंध है, तो ऑपरेशन ओलंपिक का संबंध किससे है बताना है, खेल मंत्रालय से, खेल विकास प्राधिकरण से, पुलिस बल से या सेना से। तो दोस्तों ऑपरेशन ओलंपिक का जो संबंध है वो हमारे सेना से है, ऑप्शन यहाँ पे डी राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 22 में पूछा गया है कि ओलंपिक खेलों में ओलंपिक शुभंकर की प्रथा कब से शुरू हुई। शुभंकर मीन्स मस्कट से ले लीजिए, तो यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हो 1924, 32, 36, तो यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिया हुआ है तो आप नोट कर सकते हो। जो हमारी मस्कट की शुरुआत थी वो उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको ओलंपिक में हुई थी, 1968 में मैक्सिको में हुई थी, ठीक है। जो कि अब यहाँ पे कौन सा कौन कौन से हमारे क्या थे जो मस्कट थे, जैसे पालोमा, वाल्दी, मीसा, आमिक, ये सारे थे, इनके बारे में भी पढ़ लेना। क्वेश्चन आ जाता है कि पालोमा किस उसमें मस्कट था, कौन सा संस्करण का था, तो ये सब पढ़ लेना। तो मस्कट की शुरुआत जो होती है हमारा उन्नीस सौ अड़सठ में स्टार्ट हुआ है मैक्सिको ओलंपिक से, ठीक है, 1968 से स्टार्ट हुआ है। क्वेश्चन पूछा गया शारीरिक शिक्षा को लोकप्रिय बनाने हेतु आवश्यक कार्य क्या है, तो ऑप्शन ए है समाज की जागरूकता, ऑप्शन बी है निःशुल्क शिक्षा, ऑप्शन सी है विस्तृत प्रचार, ऑप्शन डी है पर्याप्त छात्रवृत्ति। तो यहाँ पे राइट आंसर आप देख सकते हो कि हमारी समाज की जागरूकता जो होती है वो जो वो आवश्यक है शारीरिक शिक्षा को लोकप्रिय बनाने के लिए। ओके, क्वेश्चन नंबर 24 में पूछा गया लंबी दूरी के दौड़ में धावकों द्वारा किए गए पूरे किए गए चक्रों का रिकॉर्ड कौन रखता है। तो रम जो लॉन्ग रेसेस होती हैं वहाँ पे जो चक्रों का रिकॉर्ड होता है, किसने कितने चक्कर दौड़े हैं, इसका रिकॉर्ड हमारे लैप स्कोरर के पास होता है। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 25 में पूछा गया कबड्डी खेल में रेडर को कम से कम कितने विपक्षी खिलाड़ियों की उपस्थिति में बोनस अंक प्राप्त करना होता है। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है बोनस हमारे जब पाँच से ज़्यादा खिलाड़ी होते हैं तब हमें बोनस मिलता है। बोनस लेने का तरीका होता है कि हम लोग बोनस लाइन को एक पैर हवा में रख के दूसरे पैर को बोनस लाइन को क्रॉस करते हैं तो हमें वहाँ बोनस पॉइंट बोनस का पॉइंट मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे सिक्स खिलाड़ी जो होते हैं वो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी, ठीक है। फाइव से अधिक जो प्लेयर रहते हैं तब हमें बोनस मिलता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है ट्वेंटी सिक्स में पूछा गया खेल प्रबंधन है, तो आप सभी जानते हो कि बिना किसी ऑप्शन के समझ गए हुए खेल प्रबंधन क्या है। खेल प्रबंधन कला और विज्ञान दोनों होता है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में पूछा गया दो हज़ार छह में होने वाले एशियाई खेल कहाँ होंगे, तो ये पुराना पेपर है, आपको पता होगा दो हज़ार छह में एशियाई खेल हमारे दोहा में हुए थे, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है वॉलीबॉल का जन्मदाता देश है, तो वॉलीबॉल का जन्मदाता देश कौन सा है आपको बताना है, भारत, रूस, जर्मनी, अमेरिका। तो आप सभी जानते हो कि वॉलीबॉल का जो जन्मदाता देश है अमेरिका है। अब यहाँ पे वॉलीबॉल दिया हुआ है तो वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, kabbadi, खो खो जितने भी गेम है उनके जन्मदाता देश, उनके जो आविष्कार करता है उनके नाम, ये सारी चीज़ें पढ़ लेना, ठीक है। नंबर ट्वेंटी नाइन में पूछा गया बैटन एक्सचेंज जोन की रेखा किस रंग की होती है, तो ऑप्शन है हरे रंग की, लाल रंग की, पीले रंग की या फिर नीले रंग की। तो राइट आंसर यहाँ पे जाता है हमारी रेड कलर की होती है, लाल रंग की बैटन एक्सचेंज जोन की रेखा होती है, ठीक है। अब रिले रेस से संबंधित होता है baton exchange zone, baton exchange baton का वेट कितना होता है, ये सारी चीज़ें कंफर्म करके पढ़ लेना। एक क्वेश्चन से कई सारे क्वेश्चन बनाना, जो कि मैं बार बार बोलती हूँ, तो आपके बहुत सारे क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे, सिलेबस भी कवर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी में पूछा गया क्रिकेट पिच के सेंटर से बाउंड्री लाइन की दूरी कम से कम कितनी होती है, तो क्रिकेट पिच के सेंटर से बात की गई कि बाउंड्री लाइन की दूरी कितनी होती है। तो दोस्तों ऑप्शन देख सकते हो पचहत्तर गज, पैंसठ गज, पचपन गज या पैंतालीस गज, ठीक है। Seventy five yard, sixty five yard, fifty five yard या फोर्टी फाइव यार्ड। तो सेवेंटी फाइव यार्ड जो होता है ये यहाँ पर राइट आंसर इसका होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में पूछा गया ओलंपिक का मुख्यालय कहाँ स्थित है, तो दोस्तों ओलंपिक का जो मुख्यालय है वो स्विट्जरलैंड लुसाने में स्थित है, ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में पूछा गया दोस्तों कि यदि कोई खिलाड़ी प्रशिक्षक की देख रेख में कोई चीज़ सीखता है, ट्रेनिंग करता है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, तो दोस्तों उसे हम लोग क्या कहते हैं, कोचिंग कहते हैं। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में पूछा गया कैंप के लिए जगह का चुनाव करते समय आप कौन सी चीज़ों का ध्यान रखोगे, तो कैंप के लिए जगह का चुनाव करने के लिए हम लोग क्या देखेंगे, ऑप्शन आप देख सकते हो, तो राइट आंसर यहाँ पे होता है जगह प्राकृतिक हो और शहर से दूर हो, तो ऐसी जगह को हम लोग चूज करते हैं, ठीक है। Next question, question number thirty four में पूछा गया शिक्षा में खेल प्रणाली को लाने का श्रेय किसको जाता है, तो दोस्तों जो हमारी शिक्षा में खेल प्रणाली लाने का श्रेय जाता है वो कॉल्डवेल कुक को जाता है। कॉल्डवेल कुक को हम आधुनिक जो है खेल प्रणाली लाने का हम लोग क्या मानते हैं, श्रेय मानते हैं। बट अगर प्राचीन बात करें तो वहाँ पे फ्रोवेल जो है, जो खेल खेल प्रणाली को लाने का जो है प्राचीन में माने तो फ्रोवेल है, बट आधुनिक में कॉल कॉल्डवेल कुक है। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है माइकल जॉनसन किस खेल से संबंधित हैं, हॉकी, एथलेटिक्स, टेनिस, फुटबॉल। तो यहाँ पे माइकल जॉनसन के बारे में पूछा है, ऐसे किसी और प्लेयर के बारे में भी आपसे पूछ सकते हैं, तो प्लेयर्स के भी नाम अपना याद रखिएगा, ठीक है, कौन से प्लेयर किस गेम से संबंधित है। तो माइकल जॉनसन का जो संबंध है वो हमारे कौन से गेम से है, ऑप्शन बी एथलेटिक्स से संबंधित है। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में पूछा गया वॉलीबॉल में एंटीने का रंग क्या होता है, तो वॉलीबॉल में एंटीने का रंग जो होता है दोस्तों रेड और व्हाइट होता है, लाल और सफेद रंग का होता है। One point eight zero metre antennae की जो लंबाई होती है।
ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा है नेक्स्ट थर्टी सेवन पूछा गया, बास्केटबॉल खेल में दस मिनट का खेल समाप्त होने पर विश्राम कितने मिनट का होता है? मीन्स अगर हम बास्केटबॉल गेम में दस मिनट का खेल जब हमारा कंप्लीट हो जाता है, समाप्त हो जाता है, तो रेस्ट का टाइम कितना होता है? One minute, two minute, three minute या फोर मिनट? तो दोस्तों राइट आंसर जो होता है वो हमारा ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाता है, तीन मिनट का होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में पूछा गया एक सौ दस मीटर हर्डल रेस में दौड़ से प्रारंभ रेखा की प्रथम हर्डल की ऊंचाई, हाइट, दूरी क्या होती है? सॉरी, जब हम लोग 110 मीटर हर्डल रेस दौड़ते हैं तो जो वहाँ पे फर्स्ट रेखा होती है, स्टार्टिंग जो प्रारंभ रेखा होती है, तो वहाँ से जो हमारी फर्स्ट हर्डल की डिस्टेंस कितनी होती है पूछा गया है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट होता है, तेरह दशमलव तिहत्तर मीटर होती है। प्रारंभिक रेखा से प्रथम हर्डल की जो दूरी होती है तेरह तिहत्तर होती है। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में पूछा गया भारत में सर्वप्रथम किस समाचार पत्र में खेल समाचारों को प्रकाशित किया गया था? तो जैसा कि आप सभी जानते होंगे, क्वेश्चन बहुत बार हम लोगों ने सॉल्व किया, द हिंदू जो पेपर था उसमें सबसे पहली बार हम लोगों ने के लिए खेलों के बारे में उस समाचार पत्र में क्या हुआ था, प्रकाशित किया गया था। ठीक है, खेल समाचारों को द हिंदू में सर्वप्रथम प्रकाशित किया गया था, तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान, संस्थान पटियाला का गठन कब हुआ था? तो नेताजी सुभाष चंद्र जो N S N I S है उसका गठन पूछा गया कब हुआ था? सात मई उन्नीस सौ साठ में, सात मई उन्नीस सौ इकसठ में, ग्यारह जून उन्नीस सौ बासठ में, या ग्यारह जून उन्नीस सौ इकहत्तर में कब गठन हुआ था नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान का, जो कि पटियाला में है? तो राइट आंसर आपने देख लिया होगा उन्नीस सौ इकसठ यहाँ पे एक ही है, तो सात मई उन्नीस सौ इकसठ को हुआ था। अब यहाँ पे कंफ्यूज करने के लिए ऑप्शन यहाँ पे डाल सकते थे उन्नीस सौ इकसठ, ठीक है, जैसे यहाँ पे दिया है सात मई उन्नीस सौ साठ दिया है, तो यहाँ पे इकसठ डाल सकते थे, यहाँ पे कोई और डेट देते हैं, इधर कोई और, और डेट दे देते हैं, इसलिए कहीं कहीं डेट भी आता है तो डेट भी कंफर्म रखना, ठीक है, कुछ जो फेमस चीज़ें हैं उनकी डेट भी कम कंफर्म रखिएगा। तो नेताजी सुभाष चंद्र सात मई उन्नीस सौ इकसठ को क्या हुआ था, गठित, गठित हुआ था, गठन किया गया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, प्राचीन ओलंपिक खेलों का प्रारंभ किसने किया है? मिस्र ने, पुर्तगालियों ने, रोम ने या यूनान ने? तो ये आप सभी जानते होंगे कि जो प्राचीन ओलंपिक खेल थे इसका जो आरंभ है वो हमारे यूनान ने किया था। ऑप्शन यहाँ पे डी राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, पोल वॉल्ट में क्रॉस बार की लंबाई होती है, तो जो पोल वॉल्ट में क्रॉस बार की लंबाई होती है वो हमारी फोर पॉइंट फाइव जीरो में साढ़े चार मीटर होती है। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट हो जाता है। ओके, क्वेश्चन नंबर अगला है हमारा, अगले क्वेश्चन नंबर में फोर्टी थ्री में पूछा गया प्रथम एशियाई खेल किस वर्ष में हुए थे? तो प्रथम एशियाई खेल किस वर्ष में हुए थे आपको बताना, उन्नीस सौ इकतालीस में, उन्नीस सौ पचास में, उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ इक्यावन में। तो प्रथम जो राष्ट्र एशियन गेम्स थे वो नाइनटीन फिफ्टी वन में न्यू दिल्ली में हुए थे। ठीक है, ऑप्शन यहाँ पर डी करेक्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है। फोर्टी फोर में पूछा गया शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य शारीरिक विकास, गामक विकास, मानसिक विकास तथा मानवीय संबंधों का विकास है, ये कथन किसका है? तो ये कथन बताना है, कथन के बारे में ये डेफिनेशन या बोल सकते हो कथन किसने कहा है। तो किसके बारे में बात की गई है? शारीरिक विकास, गामक विकास, मानसिक विकास। ठीक है, जैसा कि मैंने बताया था इसका कीवर्ड पकड़ के याद करने के लिए आपको, तो यहाँ पे विकास means mental means mental development के बारे में बात किया गया, फिजिकल डेवलपमेंट के बारे में, इन सब के बारे में हमारे किसने बात किया? चार्ल्स ए भूषण ने बात किया हुआ है। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है, आधुनिक हॉकी खेल का जन्मदाता है। तो आधुनिक हॉकी खेल का जन्मदाता हमारा कौन सा देश है दोस्तों? इंग्लैंड है। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स में पूछा गया, प्लास्टिशिन बोर्ड किस खेल से किस खेल प्रतियोगिता से संबंधित खेल उपकरण है? और ये क्वेश्चन हमारा जो Tgt का अभी दो हज़ार इक्कीस का जो पेपर हुआ है वहाँ पे भी आया हुआ था कि प्लास्टिशिन बोर्ड का यूज हम लोग कहाँ करते हैं, सेम ऑप्शन थे। तो दोस्तों प्लास्टिशिन बोर्ड का जो यूज होता है वो हम लोग लॉन्ग जंप में करते हैं। ठीक है, किसमें? लॉन्ग जंप में, लंबी कूद में करते हैं। फोर्टी सिक्स का राइट आंसर बी हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन पूछा गया, ओलंपिक उद्घाटन में मार्च पास्ट के समय सबसे आगे कौन सा देश रहता है? तो ये आप सभी को पता होगा, हमारा सबसे आगे जो रहता है वो ग्रीस रहता है। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट में पूछा गया, ओलंपिक खेलों की अवधि कितने दिनों की होती है? तो दोस्तों ओलंपिक खेलों का जो अवधि होती है वो हमारा सिक्सटीन डेज में सोलह दिनों तक होती है। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन में पूछा गया, खेल क्रीड़ाओं से बल, गति, संतुलन के कौशल, नैतिकता और संवेगों का पर व्यक्ति नियंत्रण करता है, कथन किसका है? अरस्तु का, प्लेटो का, सुकरात का या फिर रूसो का? तो खेल क्रीड़ाओं, बल, गति, संतुलन की बात की गई, किसकी बात की गई है? बल, गति और संतुलन की। तो बल, गति, संतुलन की बात कौन कर रहा है? हमारे रूसो कर रहे हैं। तो ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाता है। रूसो ने इसके बारे में बात की है, किसके बारे में? बल के बारे में, गति के बारे में, संतुलन के बारे में, संवेगों के बारे में। ठीक है, किसने बात किया है? रूसो ने किया है। और जैसा कि आप जानते हैं प्रकृतिवाद के जनक भी हमारे रूसो हैं, आदर्शवाद के अरस्तु हैं। ठीक है, इन सबको भी पढ़ लीजिएगा, ये क्वेश्चन भी हमारे साइकोलॉजी से रिलेटेड एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी हमारा पूछा गया, टायलिन नामक एंजाइम किसमें पाया जाता है? तो टायलिन, जैसा कि आप सभी जानते हैं, टायलिन नामक जो एंजाइम होता है वो हमारे लार में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन है, प्रथम प्राचीन खेल कब हुए थे? तो प्रथम प्राचीन ओलंपिक खेल आप सभी जानते हो कि हमारे seven hundred seventy six BC में हुए थे। ऑप्शन यहाँ पे बी बिल्कुल राइट हो जाता है। ठीक है, और मॉडर्न जो हुए थे एटीन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स में, अठारह सौ छियानवे में हुए थे, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू है, पुरुष वर्ग में भाला प्रक्षेपण, प्रक्षेपण में जो फेंकते हैं हम लोग, थ्रो करते हैं, हेतु भाला की अधिकतम लंबाई होती है। तो भाले की लंबाई पूछी है पुरुष वर्ग में भाला प्रक्षेपण के लिए भाले की जो अधिकतम हाइट होती है वो कितनी होती है आपको बताना है। तो दोस्तों भाले की जो अधिकतम हाइट होती है, भाला में इसके साथ तो जेवलिन की जो अधिकतम हाइट होती है वो 2.70 मीटर होती है। कितनी होती है? दो दशमलव सत्तर मीटर होती है। ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाता है, ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में पूछा गया 53 में भारत में खेल प्रतिभा खोज छात्रवृत्ति की शुरुआत किस सन में किस सन में हुई है?
क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री में पूछा गया दोस्तों, भारत में खेल प्रतिभा खोज छात्रवृत्ति की शुरुआत किस सन में हुई है? तो ये क्वेश्चन हम लोगों ने पहले भी सॉल्व किया है। तो खेल प्रतिभा छात्रवृत्ति की शुरुआत जो भारत में हुई है दोस्तों, वो हमारी 1970 से इकहत्तर में हुई है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट हो जाता है। और याद रखना, नेहरू युवा केंद्र की स्थापना हमारी उन्नीस सौ बहत्तर में हुई है। उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर में राष्ट्र खेल प्रतिभा खोज छात्रवृत्ति की शुरुआत हुई भारत में। बहत्तर में हमारी नेहरू युवा केंद्र की शुरुआत हुई है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर में खेलकूद की सभी गतिविधियों के लिए बुनियादी बुनियादी घटक कौन से हैं? तो खेल कूद में सभी गतिविधियों के लिए जो बुनियादी घटक होते हैं कौन से हैं? समाज, मांसपेशी लोच, मांसपेशी फुर्ती, मांसपेशी क्षमता या मांसपेशी गति। तो दोस्तों जो हमारे बुनियादी जो घटक होते हैं खेल कूद की सभी गतिविधियों के लिए, वो हमारा क्या होता है? मांसपेशी क्षमता होती है, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन सी राइट हो जाता है। क्या राइट होता है? ऑप्शन सी यहाँ पे मांसपेशी क्षमता करेक्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव में पूछा गया, महिला वर्ग में सौ मीटर बाधा दौड़ में कीर्तिमान स्थापित करने वाली पहली करने वाली भारतीय महिला है। मीन्स महिला वर्ग में जो सौ मीटर की हर्डल रेस है वहाँ पे अपना दबदबा बनाने वाली, कीर्तिमान हासिल करने वाली कौन सी भारतीय महिला है? पीटी उषा, सुनीता रानी, अनुराधा बिस्वाल या मोली थाको। तो यहाँ पे राइट आंसर जो दोस्तों होता है वो हमारा क्या होता है? फिफ्टी फाइव का होता है हमारा पीटी उषा। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स में पूछा गया है कि गोनियोमीटर का मापन क्या मापने के लिए प्रयुक्त होता है? जी हाँ, गोनियोमीटर को हम लोग क्या मेज़र करने के लिए गोनियोमीटर का यूज़ करते हैं? तो लचीलापन, पकड़ शक्ति, चाल की शक्ति या हाथ की शक्ति। तो गोनियोमीटर का जो यूज होता है दोस्तों वो हमारे किसके लिए होता है? फ्लेक्सिबिलिटी के लिए होता है। ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाता है। किसके लिए? फ्लेक्सिबिलिटी के लिए यूज होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन में पूछा गया है कि यदि कोई खिलाड़ी चलता है तो चलते समय हाथों और पैरों में होने वाली क्रिया को कौन सी गति कहते हैं? तो जब कोई व्यक्ति चलता है, चलते समय उसके हाथों पैरों में जो गति होती है उसको हम लोग कोणीय गति कहते हैं। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट है, एरोबिक एरोबिक सहन सहन शक्ति वाले व्यायामों में आवश्यक है। तो एरोबिक जो सहन शक्ति वाले व्यायाम होते हैं वहाँ पे क्या आवश्यक है बताना है। ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी जानते हो कि एरोबिक जो एक्सरसाइज, एरोबिक जो एंडोरेंस के लिए जो हम लोग एक्सरसाइज करते हैं उसके लिए हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन है, ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन प्रतियोगिता जीतने वाले प्रथम भारतीय खिलाड़ी कौन हैं? तो जैसा कि आप सभी जानते हो हमारे ऑल इंग्लैंड जो बैडमिंटन चैंपियनशिप जीतने वाले जो प्लेयर थे उनका नाम हमारा प्रकाश पादुकोण है। ऑप्शन यहाँ पे डी राइट हो जाता है। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी में पूछा गया है कि ट्रिप्सिन या लाइपेज वसा को ग्लिसरीन के रूप में कहाँ पर परिवर्तित करते हैं? तो ट्रिप्सिन और लाइपेज जो होता है वसा को ग्लिसरीन के रूप के रूप में, ग्लिसरीन के रूप में हमारे आमाशय में क्या करते हैं, परिवर्तित करते हैं। ऑप्शन यहाँ पे हमारा सी करेक्ट हो जाता है। कुछ ही क्वेश्चन की क्वेश्चन सीरीज थी, यहीं पे कंप्लीट करते हैं। मिलते हैं अगले क्वेश्चन में, जहाँ पे हम लोग नेक्स्ट जो क्वेश्चन बाकी बचे हैं उनको सॉल्व करेंगे। और अपना स्कोर बताना दोस्तों कि आपने कितने स्कोर गेन किए हैं। होप सिक्सटी में सिक्सटी स्कोर आपने किए हों। कोई क्वेश्चन अगर डाउट है, कुछ रॉन्ग लगता है, अगर कुछ बताने में मिस्टेक हो गया तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो आप कि ये क्वेश्चन का आंसर गलत हो गया है। और साथ में एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हो, अगर मेरा पढ़ाना अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर देना, ताकि आने वाली हर एक नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।